हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टो और अनदर वीडियो दोस्तों शाओमी ने अपनी MIUI 12 को अफिसली लॉंच कर दिया है और इस बार इसमें धेर सारे एक्ष्टा फीचर्स को भी एड़ किया गया है और इसके अनिमेशन और ग्राफिक्स में भी काफी सारे चिंजस किये गये ह और तो और इस बार इसका स्पीड और स्मूथनेज भी पहले से काफी ज्यादा फास्ट होगा तो चलिए देखते हैं शाओमी ने क्या कुछ किया है इस MIUI 12 में लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल अच्छा लगता है इसके अलावा जब आप किसी अप्लिकेशन को ओपन या क्लोज करेंगे तो उसके भी एनिमेशन में थोरी चेंज की गई है इसमें वह स्क्रीन के बीच से ओपन होते हुए दिखता है जो कि काफी स्मूथ और कूल लगता है इस बार इसके लैंडिसके मो किसी अप्लिकेशन को ओपन करते थे तो वह पहले पोट्रेट मोड में खुलता था और इसके बाद लैंडिसके मोड में चेंज होता था लेकिन इसमें वह डारेक्टी लैंडिसके मोड में ही चेंज होगा इस बार एप के टांजिशन में भी चेंज़स किये गए हैं और जब आप किसी अप्लिकेशन को क्लोज करेंगे तो वह कुछ इस तरह से क्लोज होगा जो कि थरह 3D स्लो मोशन जैसा लगता है इसके गेशन मोड में भी चेंज़स की गई है और जब आप उपर की तरफ ट्राइब करके लेट साइड में मूव करेंगे तो इसमें रिसेंट एप्लिकेशन खुल जाएगा इसमें नोटिफेकेशन के आइकन्स को भी डिटाइन किया गया है और अब इसके सौटकट मेनू कुछ इस तरह से दिखेंगे जो की साइज में थोड़े बड़े हैं लेकिन अच्छे दिखते हैं और इसके रेक्टरंगलर शेप में आपको कुछ इनफॉर्मेशन भी मिल ज अच्छा है इस पर इसके आइकन्स ग्राफिक्स और एप डौर में भी काफी सारे चेंज़ेस किये गए हैं जो कि अभी तक किसी भी यूई में देखने को नहीं मिला था जैसे कि आपने कितने स्टोरेस को यूज किया है कितनी बैटरी बची हुई है और वेदर के ग्राफि अच्छल के वालपेपर जैसा है लेकिन मेरे हिसाब से यह अनिमेशन और ग्राफिक्स ज्यादा बैटरी को कंज्यूम करेंगे और पता नहीं शौमी इस इश्यू से कैसे डिल कर पाएगा इसमें आपको सारे एप्स में पिक्चर इन पिक्चर का सपोर्ट भी मिलेगा जिस तो यह था सारा ओवर्व्यू MIUI 12 का और इसका अपडेट फिलहाल इन सारे डिवाइसेस पर दिया गया है बाकी के डिवाइसेस पर यह अपडेट बाद में आएंगे तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और चैनल को अपडेट के साथ तब तक के लिए अलविदा और वीडियो देखने के लिए शुक्रियां